एक पूर्णिमा की रात जब मैं आकाश में चान को देख रहा था तो मेरे मन में विचार आया कि अगर हमारा घर चान पर होता तो क्या होता और जिस तरह हम अपने पर्यावरन का विनाश कर रहे हैं और प्रदूशन फैला रहे हैं तो एक दिन शायद हमें चान पर ही रहना पड़े तो अगर हम चान पर रहने लगें तो क्या चान पर दिन और रात होंगे देखे धर्ती पर दिन तब होते हैं जब धर्ती का वो हिस्सा जिस पर हम रह रहे हैं वो सूरज की तरफ होता है अब क्योंकि धर्ती अपनी धुरी पर गूमती रहती है तो कुछ समय बाद ये हिस्सा सूरज के दूसरी तरफ चला जाएगा और तब वहाँ पर रात होगी तो अब हमें ये खोजना है कि चान भी क्या अपनी धुरी पर गूमता है क्योंकि धुरी पर गूमने से दिन और रात होते हैं अब आप सभी नहीं ये कहानी सुनी होगी कि चान पर एक बूड़ी और चरका काती है जब भी हम चान को देखते हैं तो हमें चान का एक ही हिस्सा दिखता है वो हिस्सा जिस पर बूड़ी औरत है दूसरा हिस्सा कभी नहीं दीखता इस दूसरे हिस्से को चांद की डार्क साइड भी कहते हैं तो दूसरा हिस्सा हमें क्यों नहीं दीखता दिखना तो चाहिए क्योंकि चांद धर्ती का चक्कर लगाता रहता है कल्पना कीजिये कि चांद धर्ती से बंदा हुआ धर्ती के चक्कर लगा रहा है अब चान का एक हिस्सा हमेशा धर्ती की तरफ होता है बिल्कुल इसी तरह हमारे अंतिक श्यान भी धर्ती के चक्कर लगाते हैं अब ये तो साफ है कि चान धर्ती के चक्कर लगा रहा है पर क्या वो अपनी धुरी पर भी गूम रहा है? हाँ, बिल्कुल चांद की इस्तिती में चांद का सफेद हिस्सा आपकी ओर है और चांद के काले धब्बे या जौला मुकी धर्ती की ओर है धर्ती वासियों को चांद के ये काले धब्बे ही दिखते हैं अब जैसे चान धर्ती का आधा चक्कर लगाता है तो ये काले धब्बे अब घूमकर आपकी ओर आ जाते हैं धर्ती वासियों को अब भी यही काले धब्बे दिख रहे हैं और ये धब्बे फिर से घूमकर आपसे दूर हो जाते हैं तो इससे साफ दिखता है कि चांद अपनी धुरी पर भी घूमता है, कुछ इस तरह से जिससे धर्ती वासियों को हमेशा चांद के काले दब्बे ही दिखाई दे. यहाँ आश्चारे जनक बात ये है कि चांद को धर्ती के चारों तरफ जाने में और अपनी धुरी पर घूमने में पराबर समय लगता है, 28 दिन, और इसे सिंक्रोनस मोशन भी कहते हैं, और इसी के कारण चांद का एक हिस्सा हमसे हमेशा छुपा रहता है, और हम एक हिस्से को देख पाते हैं, चांद का एक हिस्सा छुपे होने का एक दूसरा महत्वपूर्ण कारण भी है, वो ये है कि चांद की धुरी बिलकुल सीधी, सिरफ 1.6 डिगरी तेड़ी है, जबकि धर्ती की धुरी 23.5 डिगरी तेड़ी है, और इस बात का महत्व आप ऐसे देख सकते है मान लीजे चांद की धुरी 90 डिगरी तेड़ी होती, कुछ इस तरह तो चांद अपनी धुरी पर इस तरह घुमता, और अब चांद के धुरी पर घुमने की गती चाहे कितनी भी हो, धर्ती का आधा चकर 14 दिन में लगाने के बाद, चांद का पिछला हिस्सा धर्ती से पू 0 लीजें, तो हमने देखा कि चांद अपनी धुरी पर एक चकर पूरे 28 दिन में लगाता है, तो इसका मतलब यह हुआ कि उसका एक हिस्सा 14 दिनों तक सुरज के सामने और 14 दिनों तक सूरज के पीछे होता है, तो चांद पर दिन और रात होंगे और 14 दिनों के होंगे, 14 द और चंदर ग्रहन होगा और सोचने वाली ये बात भी है कि हम धरती वासियों के ग्रहन फिर 28 दिनों में क्यों नहीं होते ये बढ़िया सवाल है और इसका जवाब हम दूसरे वीडियो में देखी तो आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा जिसमें हमने देखा कि चांद पर दिन रात होते हैं या नहीं कितने बड़े होते हैं और चांद के एक हिस्से छुपे रहने का राज यानि डार्क साइड का राज क्या है धन्यवाद